Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज की वीडियो में मैं आप सभी को गणपति जी की पूजन स्थापना दिखाने वाली हूँ। किस तरीके से आप गणपति जी की पूजा करें, गणेश चतुर्थी के दिन उनकी किस तरीके से स्थापना करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सामग्री का जो वीडियो है वो ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ, तो पूजा के लिए क्या-क्या सामग्री लगेगी ये देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। तो थोड़ा सा गंगा जल छिड़क कर सारी पूजा की सामग्री को जो है हम शुद्ध कर लेंगे। उसके बाद पूजा स्थान पर भी गंगा जल छिड़केंगे। अब हम हमारा पूजन शुरू करेंगे। तो सबसे पहले गणपति जी की मूर्ति स्थापित करेंगे। मूर्ति मैंने स्थापित कर दी है। थोड़े से चावलों पर आपको गणपति जी की मूर्ति स्थापित करनी है। मूर्ति के आसपास पंडाल आप सुंदर सा सजा सकते हैं, डेकोरेशन कर सकते हैं। तो ये देखिए, लाल रंग के कपड़े पर आपको गणपति जी को विराजित करना है। गणपति जी की पूजा में लाल रंग की चीज़ें उपयोग करी जाती हैं, उनको लाल रंग अति प्रिय है। अब गणपति जी जिस हाथ से आशीर्वाद देते हैं, यानी उनके राइट हैंड की तरफ हमें कलश स्थापना करनी होती है। तो थोड़े से चावलों पर ये देखिए, कलश पर अब हम स्वस्तिक बनाएंगे। कलश के कंठ में मैंने मोली बांध ली है। उसके बाद कलश के अंदर थोड़ा सा गंगा जल डालेंगे। उसके बाद हम नॉर्मल साफ जल से, जो पीने वाला पानी होता है, कोशिश करके आप वही लें, क्योंकि 10 दिन तक अब हमें पानी रखना है। और उसके बाद जो कलश की अंदर डालने वाली सामग्री है, 1 रुपये का सिक्का, सुपारी, चावल, दुबड़ा घास और हमें हल्दी की गांठ कलश के अंदर डालनी है। हल्दी की गांठ ना हो तो हल्दी का पाउडर भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद उसके ऊपर आम के पत्ते रखेंगे और फिर नारियल का मुख ऊपर रखकर हम हमारा नारियल रखेंगे। और एक बात, जो स्थापना है गणपति जी की, वो आप 3, 5, 7 या 10 दिन, जितने दिन करना चाहें उतने दिन के लिए कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने चावल लिए हैं। अब चावलों पर हमारी कलश स्थापना करेंगे। तो इस प्रकार से ये देखिए हमारी कलश स्थापना हो गई है। अब हम जो है गणपति जी की स्थापना, छोटे वाले जो गणपति जी हैं उनकी स्थापना करेंगे, क्योंकि हमें बड़े गणपति जी के साथ हमारे जो घर के मंदिर के गणपति जी हैं उन्हें भी ज़रूर से विराजित करना चाहिए। अगर आपकी मूर्ति पीतल की है तो आप उनका अभिषेक करा सकते हैं। अभिषेक का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो ये देखिए, गणपति जी को चंदन रोली लगाकर जनेऊ पहनाकर मैं उन्हें विराजित कर रही हूँ और वस्त्र रूपी मोली भी पहना रही हूँ। तो गणपति जी की स्थापना मैंने कर दी है। इसी के साथ साथ आप अपनी पूजा में अपने इष्ट देवता को आप ज़रूर से बैठाएं। अब मैं गणपति जी के दोनों तरफ सुपारी विराजित कर रही हूँ। ये रिद्धि सिद्धि जी हैं और ये गणपति जी की पत्नी है, इसलिए हम गणपति जी अपने पूरे परिवार के साथ आए हैं ये मानते हुए रिद्धि सिद्धि जी को भी ज़रूर से विराजित करते हैं। जो भी मूर्ति आप लाएं ये ज़रूर देखें कि उनके उस मूर्ति में गणपति जी के साथ मूषक जी भी हों, छोटे से ही क्यों ना हो पर मूषक जी भी होने चाहिए। तो अब गणपति जी को सबसे पहले जल का छींटा देकर स्नान कराएंगे, फिर चंदन, रोली, चावल अर्पित कर कर उनका हम तिलक करेंगे। उसके बाद हम कलश स्थापना करके कलश का पूजन करेंगे।
तो कलश पर हल्दी, कुमकुम, रोली, चावल, चंदन, वस्त्र स्वरूप मोली अर्पित करके हम फूल चढ़ाकर कलश देवता का पूजन करेंगे। तो इस तरीके से ये देखिए कलश का पूजन हो जाएगा। इसके बाद रिद्धि सिद्धि जी का भी पूजन करेंगे। रिद्धि सिद्धि जी को हल्दी, रोली, चावल सब कुछ अर्पित करेंगे। विसर्जन किस तरीके से करना है इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप विसर्जन जब बाद में करेंगे तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो गणपति जी का जो मूषक है उनकी भी हम पूजा करेंगे। मूषक को भी तिलक करेंगे, चंदन लगाएंगे, चावल अर्पित करेंगे और वस्त्र स्वरूप मोली भी चढ़ाएंगे। साथ ही साथ आप गणपति जी के चरणों का भी पूजन करें। इस बार हम बाल गणेश जी की मूर्ति लाए थे, आपको मूर्ति कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो गणपति जी को अब हम वस्त्रों के स्वरूप मोली अर्पित करेंगे। आप एक मीटर कपड़ा, हैंकी जो चाहे भगवान को वस्त्र स्वरूप अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद गणपति जी को जनेऊ धारण कराएंगे, उन्हें जनेऊ अर्पित करेंगे। गणपति जी को जनेऊ अर्पित करने के बाद अब हम गणपति जी को फूल और दुर्वा यानी दूब अर्पित करेंगे। तो गणपति जी को मैंने छोटे वाले गणपति जी को और बड़े वाले गणपति जी को दोनों को दुर्वा अर्पित कर दी है। अब मैं गणपति जी को फूलों का और दुर्वा का हार चढ़ा रही हूँ। तो ये दुर्वा का हार मैंने गणपति जी को अर्पित किया है। अब मैंने उन्हें जो है फूल चढ़ा दिए हैं और गुड़ नारियल का प्रसाद जो दस के दस दिन उनके पास रखा रहेगा वो अर्पित किया है। इसके बाद दीपक प्रज्वलित कर लेंगे। दीपक से गणपति जी की आरती करेंगे, दीपक का भी पूजन करेंगे। फिर हम गणपति जी को इलायची और सुपारी दो पान के पत्तों पर रखकर अर्पित करेंगे। इसी के साथ साथ आप लौंग भी इसी पान पर रख सकते हैं। और अब हम भोग अर्पित कर रहे हैं। भोग में मैंने पंचफल, मोदक, पंचमेवा लिया है। आप जो भी भोग लेना चाहें भगवान के लिए ले सकते हैं। गणपति जी तो वैसे भी खाने पीने के शौकीन हैं, आप जो भी उन्हें भोग लगाएंगे वो आपका भोग ज़रूर से स्वीकार करेंगे। तो जो मन करे वो गणपति जी को दसों दिन आप भोग में अर्पित कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। इसके बाद आपको करनी है गणपति जी की आरती। तो आरती में आपको दीपक चासना है और कपूर चासना है। आरती करने के बाद आपको गणपति जी को भोग अर्पित करना है। तो भोग में आपने जो जो बनाया हो प्यार से गणपति जी को अर्पित करें, उन्हें बोलें कि वो आपका भोग स्वीकार करें। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. आप मैं मेरे को इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने गणपति जी की दस दिन पूजा कैसे करी थी, ये दसों दिन का वीडियो मेरे चैनल पर है। मैं सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.